वीडियो में हम बात करने वाले हैं एक छोटे से स्मॉल कैप शेयर के बारे में जो कि केमिकल सेक्टर से बिलोंग करता है और कंपनी को मार्केट में आए हुए भी ज़्यादा टाइम नहीं हुआ है। गाइज अगर आप कंसीडर कर रहे हो कि कोई ऐसा छोटा सा स्मॉल कैप शेयर मिल जाए जो आप उसमें पंद्रह हज़ार या बीस हज़ार रुपये आप दस साल या पंद्रह साल के लिए लगाने की सोच रहे हैं तो आपके लिए ये बेस्ट शेयर हो सकता है गाइज। बहुत ही अच्छा शेयर है, मार्केट में न्यू भी है और ग्रोथ का पोटेंशियल अभी बहुत ज़्यादा है क्योंकि कंपनी अभी छोटी है, अच्छा परफॉर्मेंस भी कर रही है। सो गाइस काफ़ी इंपॉर्टेंट वीडियो होने वाला है। अगर आप फर्स्ट टाइम मेरे चैनल को वेट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब तो अभी कर लीजिएगा ताकि आपके पास नोटिफिकेशन आता रहेगा, उसके लिए बेल आइकन को भी प्रेस कर लें। गाइस यहाँ पर स्टार्ट करते हैं, प्लीज़ वीडियो को पूरा जरूर देखिएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो होने वाला है, नहीं तो आप मिस कर दोगे कोई इंपॉर्टेंट शेयर। गाइस यहाँ पर हम कंपनी के आरओसी की बात करें तो थर्टी एट परसेंट का है, आरओई कंपनी का तीस परसेंट का है। कंपनी के पास जो डेट है वो ग्यारह करोड़ का है, रिजर्व जो है कंपनी के पास सैंतालीस करोड़ का है। तो एक तो कंपनी डेट फ्री होगी। कंपनी का आरओसी बहुत अच्छा है, कंपनी में जो इन्वेस्टर ने प्रमोटर्स ने पैसा लगाया उससे काफ़ी अच्छा खासा रिटर्न जनरेट कर पा रही है। कंपनी के पास फ्री कैश फ्लो पड़ा हुआ है सत्तर परसेंट का है। यहाँ पर प्रमोटर्स की होल्डिंग काफ़ी अच्छी है सेवेंटी टू परसेंट की। यहाँ पर आप देख सकते हो कंपनी के पास लाइबिलिटीज़ बहुत कम है और एसेट्स काफ़ी अच्छे हैं, जो कि एक अच्छी चीज़ है यहाँ पर। और उसके अलावा अगर हम बात करें कंपनी के डेट टू इक्विटी रेशियो की, तो आप देख पा रहे हो एक से बहुत कम है, जो कि एक से कम ही होना चाहिए, जीरो पॉइंट वन एट है। कंपनी के पास थ्री पॉइंट सेवन फाइव करोड़ का कैश भी पड़ा हुआ है यहाँ पे। Company sales growth last seven year से लगातार ग्रो कर रही है पच्चीस परसेंट से, तो आप देख पा रहे हो। यहाँ पर आप देख सकते हो गाइस कंपनी का रिटर्न ऑन एसेट्स भी काफ़ी अच्छा है, साढ़े बाईस परसेंट का है। कंपनी अपने एसेट्स से रिटर्न भी जनरेट कर पा रही है। कंपनी नेटवर्थ बासठ करोड़ की है गाइस। कंपनी की शेयर्स में क्या ग्रोथ है हम वो भी देख लेते हैं। कंपनी की शेयर्स में कंसिस्टेंसी होनी चाहिए। अगर आप किसी शेयर को लंबे समय के लिए बाय करने की सोच रहे हैं तो उसकी सेल्स में कंसिस्टेंसी जरूर होनी चाहिए, तभी ही आपको लॉन्ग टर्म रन में इन्वेस्टमेंट करने का फ़ायदा मिल सकता है। तो गाइस यहाँ पर आप देखोगे जून क्वार्टर में सोलह करोड़ थी, जो कि बाईस में छब्बीस करोड़ होगी। सितंबर क्वार्टर में बाईस पॉइंट नाइन जीरो करोड़ थी, जो कि सितंबर में बाईस में सत्ताईस करोड़ हो गई। तो यहाँ पर कंपनी को ज़्यादा टाइम भी नहीं हुआ इसमें मार्केट में आए हुए, इसलिए यहाँ पर ज़्यादा इससे पीछे हैवी नहीं। सो आप इसको कंसिडर कर सकते हो लंबे समय के लिए, क्योंकि कंपनी में जो भी है कंसिस्टेंसी हमें जरूर देखने को मिल रही है गाइस। यहाँ पर कंपनी का प्रॉफिट का C A G R sales growth भी आप देख सकते हो। यहाँ पर सेल्स ग्रोथ काफ़ी अच्छी है, प्रॉफिट ग्रोथ भी काफ़ी अच्छा है। यहाँ पर स्टॉक का सी ए जी आर भी काफ़ी अच्छा है, रिटर्न ऑन इक्विटी भी काफ़ी अच्छी है। अब आप कहोगे कि सर ये अब मार्केट में आए हुए कंपनी को ज़्यादा टाइम नहीं हुआ है, तो फिर ये कंपनी जो है ये वाला जिस चीज़ है दस परसेंट दस साल का प्रॉफिट ग्रोथ और सेल्स ग्रोथ कैसे दिखा रही है। इसका कंपनी को आईपीओ, कंपनी का आईपीओ मार्केट में आए हुए ज़्यादा टाइम नहीं हुआ है। कंपनी इससे पहले भी तो थी ना, ऐसा तो नहीं कि जिस दिन कंपनी का आईपीओ आया उसी दिन कंपनी बनी थी, उससे पहले भी तो कंपनी सेल्स ग्रोथ कर रही थी ना। तो इस तरीके से ये चीज़ यहाँ पर दिखाई जा रही है, ठीक है। इसके अलावा हम यहाँ पर देख सकते हैं गाइज, यहाँ पर आप देखोगे कंपनी के जो डेप्टेड डेज हैं गाइज वो भी बढ़ नहीं रहे हैं, एक ही रेंज में है, लगभग बयासी थे कभी, फिर कम हुए, छत्तीस हुए, फिर चौहत्तर हुए, फिर साठ हुए, तेईस, फिर बहत्तर हुए, एक ही रेंज में काम कर रहे हैं, बढ़ने नहीं चाहिए। इन्वेंट्री डेज भी गाइस किसी भी कंपनी के बढ़ने नहीं चाहिए, जो कि आप देख पा रहे हो यहाँ पर बढ़ नहीं रहे, एक सौ साठ से घट करके नब्बे नाइन्टी टू हो गए हैं, एक सौ बत्तीस से घट कर डेज पेबल सेवेंटी नाइन हो चुके हैं guys. Cash conversion cycle, company अपने पैसे को कितने दिनों में कैश में जनरेट कर देती है, कैश में कन्वर्ट कर देती है। आप किसी भी बिजनेस में पैसा लगा रहे हो तो आप सबसे पहले रॉ मटेरियल खरीदोगे, कोई भी प्रोडक्ट बनाओगे उसका रॉ मटेरियल खरीदोगे, उसके बाद प्रोडक्ट्स बनाओगे, उसके बाद कस्टमर को दोगे, कस्टमर आपको पैसा देगा। तो कितने दिनों में अपने अपने जो पैसा लगाया उसमें कितने दिनों में कैश आपके हाथों में आ जाता है प्रोडक्ट्स के द्वारा, तो वो चीज़ ज़्यादा लंबा नहीं होना चाहिए, ठीक है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो कंपनी का कैश कन्वर्जन साइकिल ज़्यादा बड़ा भी नहीं है, घटता ही जा रहा है यहाँ पे। सो गाइस इस तरीके से यहाँ पर आपने देखा प्रमोटर्स की होल्डिंग भी काफ़ी अच्छी है, सेवेंटी टू परसेंट की होल्डिंग है यहाँ पे, और उसके बाद बची कुची पब्लिक के पास होल्डिंग है। गाइस बहुत ही छोटा सा अभी शेयर है, ये स्मॉल कैप शेयर है, केमिकल्स एंटरप्राइज लिमिटेड के बारे मैं बात कर रहा हूँ। यहाँ पे कंपनी जो है जो प्रोडक्ट्स बनाती है वो आप वो यहाँ पर देख सकते हो। Manufacturing bulk drug intermediates like para chlorobenzoic, ortho benzoic acid. तो the company started it business activities in 2001 by taking over the using business of ये chemical पार्टनरशिप फर्म, ये यहाँ पर पार्टनरशिप वगैरह दिखा रहे हैं। जो भी है हमें उससे मतलब नहीं है, कुछ ने भी स्टार्ट की हो जो भी है, हमें कंपनी का परफॉर्मेंस देखना है, हमें किसी से रिश्तेदारी नहीं जोड़नी है, ठीक है। <clears throat> सो यहाँ पर आप देख सकते हो कंपनी, इसके अलावा ये ऑक्सीडेशन, नाइट्रेशन, एसिटिलाइजेशन, ये सारी चीज़ें कंपनी जो है केमिस्ट्री के प्रोडक्ट्स भी यहाँ पर बना के चल रही है। कंपनी का मार्केट कैप पाँच सौ चौवन करोड़ का है गाइस, और कंपनी का जो करंट प्राइस चल रहा है तीन सौ चौहत्तर रुपये चल रहा है। यहाँ पर कंपनी का स्टॉक का जो पी है वो थर्टी सेवन है, जबकि इंडस्ट्री का पी यहाँ पर आपको देखने को मिल रहा होगा छब्बीस है। शेयर डेफिनेटली थोड़ा सा ओवर वैल्यू हो चुका है, लेकिन उससे आपको परेशानी नहीं होनी है, क्योंकि उसका रीज़न है वो मैं आपको यहाँ पर दिखाऊंगा अभी। देखो यहाँ पर आप देखोगे, मैं यहाँ पर इसका मैक्सिमम चार्ट ओपन कर रहा हूँ, जो कि आप स्क्रीन पर देख पाओगे इसको। देखो मैंने इसका मैक्सिमम चार्ट ओपन किया है 2017 से अब तक कंपनी ने उनतीस सौ निन्यानवे, हम कह सकते हैं लगभग तीन हज़ार परसेंट का प्रॉफिट मार्केट दिया है। इसको हाईएस्ट पॉइंट पर टच करेंगे तो कंपनी ने जो है रिटर्न जो है सैंतीस सौ परसेंट का रिटर्न मार्केट दिया था। अब इसमें वन का चार्ट ओपन करता हूँ तो एक साल में कंपनी में गिरावट कितनी हुई, यहाँ से आप देखोगे तो कंपनी में केवल बीस तीस परसेंट की गिरावट देखने को मिली है। सबसे अच्छी बात क्या है, कंपनी में गिरावट तो होती है, लेकिन जिस तरीके से शेयर एकदम से ऊपर जाते हैं ना, इस तरीके से, इस तरीके से ऊपर गया, उसके बाद फंस गए ट्रेडर रिटेलर, बेचने का मौका नहीं मिलता, एकदम से नीचे आता है। ऐसा शेयर नहीं चल रहा है, क्योंकि कंपनी भले ही स्मॉल कैप कंपनी है, लेकिन कंपनी स्ट्रॉन्ग है, इसलिए कोई भी बेचने की सोच नहीं रहा है इस शेयर को, ठीक है। आप पाँच साल में देख सकते हो इकतीस सौ छः परसेंट का कंपनी ने रिटर्न आकर दिया है। अच्छा, कंपनी की हिस्ट्री रही है कि कंपनी में जब थोड़ी सी गिरावट होती है, बस थोड़ी सी गिरावट होने के बाद कंपनी फिर बाउंस बैक मारती है।
तो अगर आप ये सोचोगे थोड़ा सा अंडर वैल्यू ओवर वैल्यू शेयर है तब ये अंडर वैल्यू हो जाएगा तब हम बाय करेंगे, तो ऐसा तो नहीं हो सकता, क्योंकि ये शेयर ज़्यादा गिरता ही नहीं है, जैसा कि इस कंपनी का चार्ट बता रहा है। आप यहाँ पर भी इन्वेस्टमेंट कर सकते हो, लेकिन स्मॉल अमाउंट से स्टार्ट कर सकते हो, क्योंकि जब कोई शेयर अच्छा हो, स्ट्रॉन्ग हो, फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग हो, अच्छा ग्रो कर रहा हो और शेयर थोड़ा सा ओवर वैल्यूड हो, तो वहाँ पर हमें स्मॉल अमाउंट से इन्वेस्टमेंट करना चाहिए, ज़्यादा बड़े पैसा नहीं लगाना चाहिए, क्योंकि अंडर ओवर वैल्यूड स्टॉक है। शेयर आगे फिर कभी गिरता है तो हर गिरावट में देखो एक साल में मार्केट में कई बार गिरावट होती है, तो जब गिरावट हो तब उसमें ऐड कर सकते हो, लेकिन फ़िलहाल आप इसमें स्मॉल अमाउंट से इन्वेस्ट, इन्वेस्टिंग स्टार्ट कर सकते हो। जिन लोगों के पास ये शेयर पहले से गाइस बहुत ही अच्छा शेयर है, इसको बेचने की कोशिश मत कीजिएगा, लॉन्ग टर्म्स के लिए रखिएगा, काफ़ी अच्छा खासा प्रॉफिट बना के देगा लॉन्ग टाइम में। और जो लोग बाय करने की सोच रहे हैं यहाँ पर बाय कर सकते हैं, लेकिन स्मॉल अमाउंट से स्टार्ट करना है उनको अभी। बाकी बाय ऑन डिप का फ़ायदा उठाइएगा, आगे फिर कभी गिरता है तो गाइस वैसे तो शेयर अभी भी गिरा है, लेकिन अभी भी हमें कुछ शेयर ऐड कर लेने चाहिए। लेकिन बाय करने से पहले एक बार अपने लेवल पर रिसर्च जरूर कर लें, तभी बाय करें दोस्तों। वीडियो कैसा लगा एक बार कमेंट्स करके बताएं, किसके पास कितने शेयर हैं, किस प्राइस पर हैं, ताकि कुछ डिस्कस भी हो जाएगा। कमेंट्स करके जरूर बताएं। So thanks for watching and subscribe now.